Hello guys, welcome back to my YouTube channel Education Hub and myself Anshul Dhiman. So friends, आज की मेरी इस वीडियो में मैं हमारे जो क्लास सेवन्थ के स्टूडेंट्स हैं सीजी बोर्ड के, आपका जो त्रैमासिक आकलन अभी जो आपको सॉल्यूशंस की उनकी नीड है तो आपको जो है 80 मार्क्स का आपका त्रैमासिक आकलन जो आपका एग्ज़ाम होता है वो होता है और उसमें जो आपका 20 मार्क्स का होता है वो आपके प्रोजेक्ट वर्क के होते हैं, है ना? प्रोजेक्ट कार्य आपको जो दिया जाता है। तो आपका जो सोशल साइंस का यानी कि जो सामाजिक विज्ञान का जो विषय है आपका ये, इसमें आपको जो प्रोजेक्ट वर्क में क्वेश्चन दिया गया है ट्वेंटी मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन है, इसका सॉल्यूशन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। आप अगर इसको जो है क्वेश्चन को इसी तरीके से लिखेंगे तो आपको ट्वेंटी मार्क्स ज़रूर मिल जाएंगे आपके प्रोजेक्ट के। तो देखिए, आपको क्वेश्चन जो गिवन है वो है हमारा आसपास के तालाबों नदियों में जल प्रदूषण यानी कि जो वाटर पॉल्यूशन है रोकने के लिए कौन-कौन से उपाय करेंगे, दूसरों को इस बारे में क्या और कैसे बताएंगे। तो यानी कि देखिए, सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, जल प्रदूषण क्या है सबसे पहले तो हम देखेंगे। तो इसमें हमने लिखा है विभिन्न स्रोतों के जल में अनेक रासायनिक पदार्थ, मलमूत्र तथा दूसरे अवांछित पदार्थ जैसे कूड़ा करकट, नालियों का गंदा पानी आदि मिल जाते हैं, जिससे यह पीने तथा घरेलू कार्यों को करने योग्य नहीं रहता। यानी कि जो गंदी चीज़ें होती हैं वो आके उसमें मिल जाती हैं, कूड़ा करकट एट्सेट्रा। तो ये जो होता है पानी जो है पॉल्यूटेड हो जाता है, तो ये पीने के लायक नहीं रहता। तो ऐसे जल को तो हम कहेंगे प्रदूषित जल कहते हैं। और जल को प्रदूषित करने वाले जो पदार्थ हैं प्रदूषक तथा इनके द्वारा जल का जो दूषित हो जाना है वो जल प्रदूषण कहलाता है। तो सबसे पहले हमने क्या दिखा, एक्सप्लेन किया हमारा जल प्रदूषण। फिर आ जाते हैं हम नेक्स्ट पे, जल प्रदूषण के कारण। सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे मनुष्यों के कार्यकलाप, यानी कि जो मनुष्यों के द्वारा की जाती हैं जो एक्टिविटीज़ जो होती हैं। तो मनुष्यों के बहुत से कार्यकलाप जल को प्रदूषित करते हैं। आपने देखा ही होगा प्रायः लोग अपने घरों का जो कचरा है, सड़ी गली वस्तुएं हैं आदि नाली में फेंक देते हैं और क्या नालियों का ये जो जल है तालाब नदियों में मिलकर उसे प्रदूषित कर देता है। कुछ स्थानों पर शवों को भी जल में बहा दिया जाता है और देवी देवताओं की जो मूर्तियाँ होती हैं, जैसे कि अभी गणेश जी की मूर्ति जो विसर्जित की गई है, है ना, वो भी सभी जल में विसर्जित की गई हैं। मूर्तियों को जल में विसर्जन से उनके निर्माण में उपयोग किए गए रंगों के कारण जल प्रदूषित हो जाता है। फिर आप नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे खेती से। फसलों को नष्ट होने से बचाने के लिए तथा पैदावार बढ़ाने के लिए कीटनाशी, खरपतवारनाशी दवाइयाँ तथा अनेक प्रकार की खादों का उपयोग किया जाता है। देन नेक्स्ट हेडिंग है आप डालेंगे उद्योगों से।
तो यानी कि जो विभिन्न उद्योग होते हैं, धंधों में मुख्य पदार्थ के निर्माण के साथ साथ कुछ अनुपयोगी पदार्थ भी बनते हैं। ये अपशिष्ट पदार्थ प्राय हानिकारक होते हैं। जब कारखानों में इन अपशिष्ट पदार्थों के निकासी की व्यवस्था उचित नहीं होती, तब वे उसे नदी तालाबों में छोड़ देते हैं, जिससे जल प्रदूषित हो जाता है। फिर आ जाएगा हमारा लास्ट में जो हेडिंग है, जल प्रदूषण की रोकथाम। आप यानी कि इसकी रोकथाम कैसे करेंगे, इस पर कंट्रोल कैसे करेंगे, तो हम लिखेंगे शासन द्वारा पर्यावरण प्रदूषण रोकने के लिए कुछ नियम बनाए हैं, जैसे कि प्रत्येक घर में सेप्टिक टैंक होना चाहिए, है ना। कुछ पॉइंट्स बना के आप लिख देंगे। कीटनाशियों, कवकनाशियों इत्यादि के रूप में निम्नीकरण योग्य पदार्थ का प्रयोग करना चाहिए। खतरनाक कीटनाशियों के उपयोग में प्रतिबंध लगाना चाहिए। जल स्रोतों के जल के शोधन पर विशिष्ट ध्यान देना चाहिए। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जल शोधन संयंत्रों को लगाना चाहिए। नगरों के वाहित मल को आबादी से दूर रखना छोड़ना चाहिए। ताप तथा परमाणु बिजली घरों से निकलने वाले जल को ठंडा होने के बाद शुद्ध करके ही जल खोलों में छोड़ना चाहिए। ठीक है, सो ये था हमारा जो है सॉल्यूशन। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है so guys please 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 hit the like button. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे अपनी ANSHU को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, जिससे कि मैं भी आपको टाइम टाइम पे ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस प्रोवाइड कराती रहूँ। So guys good luck for your project work. आज के लिए इतना ही। Thank you so much.